केंगे आज रेवी के संदर में आज की उद्धिश में क्या बढ़ा है दिखिए छत्रपति श्वाजी महाराज की जैंति के उपलक्ष में वननीस फरवरी का ही यहां कारिकरम था मेरा रोड पर लेकिन फिर पॉलिस द्वारा हमें यहां सूचना दी गई कि प्रधान मंत्री मो और थोड़ा डिस्टेपेंस हो सकता है और फिर वो समय पर परमीशन भी उन्होंने कैंसल कर दी गए थी तो उसके बाद में हम लोगों ने यह तही किया कि चत्रपति श्वाजी महाराज की जैंति हम लोग 25 तारिक के दिन भी मनाएंगे क्योंकि पूरे भारत में अलग-अल पूरी तो फिर पता नहीं किसके दबाओं में हमारी पूलीस तो लास्ट मुमेंट में परमिशन भी कैंसल कर दिया 25 तारिका भी फिर कोट की शरन में गए और कोट ने कंडिशन के साथ में आज की रैली का आज का सबा का परमिशन दिया है और बहुत अच्छा कारिक्रम चत्रपती शिवाजी महराज की जेनती पूरे भारत में नहीं पूरे विश्व में बहुत ही धुमदाम से मनाई जाती है और खास करके महरास्ट जैसे राज्य में तो हर जिले में हर विधानसभा में बहुत ही धुमदाम से मनाई जाती है तो आज मेरा रोड पर भी बहुत बहुए और अच्छे से कारिक्रम होगा इस प्रकार से एक शोशल मीडिया में एक वातवरन बनाया गया लेकिन जहां जहां पर हमारी सबाय होती है रैली होती है चोटी सी घटनाई भी नहीं होती है किसी प्रकार का कोई कमिनल वायलनस नहीं होगा और जितने भी जो चत्रपति शिवाजी महराज के माउले है इस कारिक्रम में जो आ जाने वाले शिवजन्ती के शुब और पर शांती पूर्वख से आना है ये भी हमारे हमारे माउलों को हम निविदन करते है मुझे पता नहीं और लगबग 15 दिनों से महारास्ट करनाटक राजिस्तान तिलंगाना हर राजी में मेरे कारिक्रम हो रहे हैं और चुनाओ के मद्य नजर यह कारिक्रम को जोड़ा जा रहा है मुझे नहीं लगता है कि चुनाओ और इस कारिक्रम से कोई संबंध है जो भारत मा की जय बोले वो अच्छा मुसल्मान है जो वंदे मातरम गीत गए वो अच्छा मुसल्मान है जिस देश में रहेकर उस देश की जय बोलने में जिसको शरम नहीं आती है वो अच्छा मुसल्मान है मेरे नजर में मुझे आप जो बात की है वो मुझे समझ में नहीं आया मुझे उस विशे पर तो पता नहीं लेकिन मेरी नजर में वही अच्छा मुसलमान है जो देश का खाकर और जेश की गाता है वहीं अच्छा मुसलमान सर गीता जैन्न ने आपको निमंत्रों दिया जब्लिए और भी यहां बहुत से लिटा है तो गीता जैन के बारे में आपके निमंत्रों सिपार कर दे कि क्या कहेंगे दिखिए आरगनेजर्स तो कोई और है लेकिन हमारे गितादे जेन जी हमारी बहन है और बहुत वर्शों से उनके हमारे अच्छे संबंध है और कभी हैधरवाद आते हैं तो वो हम से मिलते हैं और कभी हम यहाblack है तो मौकार मिलता है तो हम उनसे मिलते हैं और आज भोजन करने का भी आवसर मिला क्योंकि मेरी विदानस वबा कैसी है यह है तो वो समय पर उनका अच्छा योगदान रहा है और आज उनके मकान आया आने का उसर मिला परिवार से हम लोग मिले भोजन विवस्ता होई अच्छे से वैसे बस वही हमारे रेलेक्शन है पॉलिस इतनी क्यों मुझे समझ में नहीं आता क्योंकि अभी तक हमारे जहां-जहां कारिक्रम हुए है हम दूर दूर तक तो पॉलिस हमें दिखती नहीं लेकिन पहली बार हम लोग देख रहे हैं कि यहां पर इतनी सारी पॉलिस है मैं समझता हूं कि कुछ भाई का वा ता औ आने वाले किसी प्रकार के कोई घटना ना हो जाए उस प्रकार से पॉलिस बंदोबस कर रही है वह ठीक बात है अच्छी बात है लेकिन हम तो इतना ही आश्वासन देते हैं कि हमारी वैसे हमारे इस मीरा रोड का हो या मुंबई राज महराष्ट राज्जी का वातार हमारी वैसे तो खरब नहीं होगा देखिए आने वाला जो पार्लेमेंट जो चुना होगा वह कॉंग्रेस मुक्त होगा पहली बात दूसरी बात मोदी जी को कोई हराने वाली कोई ताखत पैदा नहीं है और 400 पार तो हो गई होगा क्योंकि आज भारत देश का हर वो ओटर यह जा किसान है तो हम है किसान हमारी जान है और अभी जो आंदोलन चर रहा है मैं समझता हूं कि उस विशे पर केंदर विचार करना चाहिए और उनसे समवाद भी करना चाहिए